दादी नीतू कपूर को देखकर राहा ने बजाए ताली फैमिली के साथ वेकेशन पर निकले रनबीर और आलिया देर रात बॉलिवोड के स्टार कपल आलिया भड और रनबीर कपूर बेटी राहा के साथ मंबई एरपोर्ट पर स्पॉट हुए इस मौके पर पहली बार राहा ने पेपरासीस को देखकर हाई किया वही जैसे ही राहा की दादी नीतू कपूर एरपोर्ट पर पहुँची राहा उन्हें देखकर ताली बजाते हुए नजर आई स्टार के राहा का ये क्यूट मॉमेंट काफी अच्छे सी कैप्चर हो गया और अब सोशल मीडिया पर ये काफी वाइरल हो रहा है वीडियो में नजर आये कि आलिया और रनबीर एरपोर्ट पर चेक इन करने में बिजी थी और इसी दोरान आलिया राहा को अपनी गोद में लिये हुए नजर आई तबी पीछे से रनबीर की मा नीतू कपूर महा पहुँच गई दादी को देखते ही रहा ने cute सी smile दी और फिर वो तालि बजाने लगी इस वीडियो पर users ने तरह तरह के reactions दिये हैं इस वीडियो के viral होते ही एक user ने लिखा रहा तो बड़ी हो गई वहें कि यूजर ने लिखा कुछ साल बाद दिपिका भी अपनी बेटी के साथ में ट्रावल करेंगी। वही एक कॉमेंट सेक्शन में यूजर का कहना था कि राहा बिलकुल रिशी कपूर जैसी दिखती है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो कपूर फैमली विकेशन के लिए मंबाई से रवाना हुई है अलाकि इससे लेकर कोई इनफोर्मेशन सामने नहीं आए कि वो कहा गई है। आलिया और रनबीर ने 14 एप्रिल 2022 में शादी की थी। शादी के 8 महीने बाद नवेंबर में कपल राहा के पेरंट्स बने थे। राहा के इस वीडियो के अलावा उनके एक तस्वीर भी सोशिल मीडिया पर काफी वाइरल हुई है और ये तस्वीर राहा की बुआ करिश्मा कपूर ने अपने सोशिल मीडिया एकाउंट पर शेयर की। करिश्मा ने घर पर हुए गणेश शतूर्थी सेलिबरेशन की फोटो शेयर करके लिखा मोदक और मेमरीज। तस्वीर में करिश्मा के अलावा करीना, रनभी, रनधीर और बविता कपूर और अर्मान और आदर समेथ कपूर फैमली के कई मेंबर्स ने जराए। रहा के कजिन जे और तैमूर भी सेलिबरेशन में मौजूद थे।